तीस साल के बाद त्वचा पर उम्र का असर धीरे धीरे दिखना शुरू हो जाता है। चालीस की उम्र तक त्वचा पर झुर्रियाँ आना शुरू हो जाती हैं। कभी कभी तनाव, खराब लाइफस्टाइल और प्रदूषण की वजह से भी समय से पहले चेहरे पर उम्र का असर दिखना शुरू हो जाता है। कुछ आदतें बदलने और स्किन की देखभाल करने से बढ़ती उम्र में भी त्वचा को खूबसूरत और जवान बनाए रखा जा सकता है। तेज धूप में निकलने से बचें क्योंकि इससे आपको हाइपरपिगमेंटेशन हो सकता है। इसकी वजह से त्वचा पर समय से पहले ही झुर्रियाँ पड़नी शुरू हो जाती हैं। इसलिए आप जब भी घर से बाहर निकले सनस्क्रीन लगाकर निकलें। विटामिन ई और सी से भरपूर खाना खाएँ। ये दोनों विटामिन एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होते हैं, जो त्वचा की कोशिकाओं को नुकसान पहुँचाने वाले तत्वों को रोकते हैं। ये स्किन को बेदाग और कोमल बनाते हैं। सूखे मेवे, डेयरी प्रोडक्ट, वेजिटेबल ऑयल, हरी पत्तेदार सब्ज़ियाँ, खट्टे फल, मिर्च, कीवी और नींबू में ये विटामिन खूब पाए जाते हैं। सोने से पहले मेकअप ना हटाने की वजह से रोम छिद्र बंद हो जाते हैं, जिसकी वजह से चेहरे पर झुर्रियाँ पड़ने लगती हैं। सोने से पहले अपना चेहरा पूरी तरह साफ करके ही बेड पर जाएँ, इससे आपकी त्वचा की गंदगी बाहर निकलती है और उसे सांस लेने का मौका मिलता है। नहाकर निकलते ही सबसे पहले स्किन पर मॉइस्चराइजर की एक लेयर लगाएँ। मॉइस्चराइजर ऐसा लगाएँ जिसमें ग्लिसरीन, मिनरल ऑयल या हाइलूरोनिक एसिड हो। ये त्वचा में लंबे समय तक नमी बनाए रखते हैं। अपनी त्वचा को हाइड्रेटेड, कोमल और बेदाग रखने के लिए दिन में कम से कम आठ गिलास पानी पिएं। कम पानी पीने की वजह से स्किन पर झुर्रियाँ पड़ने लगती हैं।